पिशाचनी ये जानती है कि रक्षित उसका सामना कर लेगा और वो रक्षित से हार भी जाएगी इसलिए वो कभी भी रक्षित के सामने नहीं आती है जिसके बाद अब बात करें शोक्यान वाले ट्रैक की तो आप सब देखेंगे कि कैसे रक्षित के सामने अब चल दी पिशाचनी कुछ ऐसे ड्रामे करेंगे जिससे रक्षित के होश उ वानुवाली है जिससे कहानी में एक नया मोड़ा सपना है तो अब देखना मज़धार होगा क्या कि और कॉनों चा ड्रामा हमें इस हफते के दोनों एपिसोड में देखने को मिलता है फिल आलक मैं श्रविम बस इतना ही और भी अपने फेवरेट शो दिव दिश्टी से लेटेस्ट अप्डेट को जारने कर सब्सक्राइब किश्जा हमारा चानल